दोस्तों, आजकल सभी लोग Credit Card लेना चाहते हैं और Credit Card के लिए अप्लाई भी करते हैं, लेकिन बैंक सभी लोगों को Credit Card नहीं देती है और आपका एप्लीकेशन बैंक रिजेक्ट कर देती है। एप्लीकेशन रिजेक्ट होने का कई सारे कारण होते हैं। उसमें से सबसे पहला कारण होता है आपका क्रेडिट स्कोर। यदि आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा नहीं है तो फिर बैंक आपको Credit Card नहीं देती है। यदि आपके साथ भी ये प्रॉब्लम है तो फिर आप लोग FD बेसिस पर Credit Card ले सकते हैं। कुछ बैंक FD बेसिस पर Credit Card देती है, यानी कि जितना भी अमाउंट का आप FD कराते हैं उसी के अनुसार से आपको क्रेडिट लिमिट मिलता है और आपको बैंक कार्ड देती है। तो यहाँ पर IDFC FIRST Bank ने FD बेसिस पर Credit Card Launch किया है। आप लोग IDFC FIRST Bank में FD करा करके Credit Card ले सकते हैं। सबसे अच्छी बात है कि आप यहाँ पर मिनिमम दो हज़ार रुपये ही FD करा करके Credit Card ले सकते हैं और बैंकों में आपको ज़्यादा अमाउंट का FD करना होता है, उसके बाद ही आपको Credit Card दिया जाता है। तो यहाँ पर IDFC FIRST Bank की तरफ से जो नया Credit Card Launch किया गया है, इसके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में बताने वाले हैं। आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं IDFC FIRST Bank की तरफ से FD बेसिस पर इस तरह का Credit Card Launch किया गया है। और यहाँ पर देखिए लिखा है a premium lifetime free card with a limit of hundred percent of your fixed deposit. तो यह Credit Card lifetime free है, यानी कि ना तो आपको इस कार्ड के लिए Annual fee देने की ज़रूरत है और ना ही आपको Joining फ़ी देने की ज़रूरत है। इसके अलावा जितना भी अमाउंट का आप यहाँ पर FD करते हैं उतना लिमिट आपको Credit Card में मिलने वाला है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए लिखा है नो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड। तो Credit Card लेने के लिए आपको यहाँ पर कोई भी डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं है, जैसे कि आईटीआर होता है ये आपको यहाँ पर नहीं लगेगा, आपको आसानी से Credit Card मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर Guaranteed instant card, तो आपको तुरंत ही कार्ड मिलने वाला है। इसके अलावा जितना भी अमाउंट का आप FD करते हैं उतना अमाउंट पर आपको 6.25% पर एनम की दर से आपको FD interest भी देखने को मिलेगा। साथ ही 100% ATM cash withdrawal limit भी है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए आपको फॉरेक्स फी के लिए जीरो रुपये है, यानी कि फॉरेक्स फी आपको यहाँ पर कोई भी नहीं लगेगा। इसके अलावा ये कार्ड लेने पर और भी बेनिफिट है, जैसे कि यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये का आपको यहाँ पर लॉस्ट कार्ड लायबिलिटी कवर है। आप लर्न मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए बताया गया है यदि आप कार्ड लेते हैं और किसी कारण से आपके साथ नकली, स्कीमिंग, फिशिंग और ऑनलाइन धोखाधड़ी हो जाता है तो पच्चीस हज़ार आपको यहाँ पर दिया जाएगा। इसके अलावा यह Credit Card लेने पर आपको फोर एक्स रिवार्ड पॉइंट भी देखने को मिलेगा। लर्न मोर पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए बताया गया है कि आपको जो रिवार्ड पॉइंट मिलेगा वह ऑनलाइन ट्रांजैक्शन और ऑफलाइन पेमेंट दोनों पर रिवार्ड पॉइंट दिया जाएगा। लेकिन यदि इस Credit Card से आप फ्यूल, इंश्योरेंस, ईएमआई ट्रांजैक्शन करते हैं या फिर कैश विड्रॉल करते हैं तो फिर आपको रिवार्ड पॉइंट नहीं मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है zero joining and annual fee, तो कोई भी Joining फी और Annual फी आपको नहीं देना पड़ेगा। लर्न मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए बताया गया है कि कोई भी Joining फी और Annual फी आपसे नहीं लिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है zero forex markup fee, learn more पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए बताया गया है कि यदि आप इस कार्ड के माध्यम से इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करते हैं, कार्ड स्वाइप करते हैं या फिर कार्ड के माध्यम से विड्रॉल करते हैं तो फिर आपको यहाँ पर जीरो फॉरेक्स चार्ज लगेगा, यानी कि कोई भी चार्ज आपको यहाँ पर देने की जरूरत नहीं है। इसके बाद यहाँ पर देखिए बताया गया zero percent interest on cash withdrawal, learn more पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं बताया गया है कि यदि आप इस Credit Card से किसी भी ATM मशीन से कैश विड्रॉल करते हैं तो कोई भी फी या फिर आपको इंटरेस्ट चार्ज नहीं लगेगा। लेकिन यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है यदि आप इस Credit Card से ATM मशीन से कैश विड्रॉल करते हैं तो दो सौ पचास रुपये आपको कैश विड्रॉल फी देना होगा, यानी कि दो सौ पचास रुपये आपको चार्ज देना होगा। और बैंकों के Credit Card की तुलना में यह काफ़ी कम है। और बैंक के कार्ड से आप कैश विड्रॉल करते हैं तो पाँच सौ रुपये आपको चार्ज लगता है। इसके अलावा इंटरेस्ट चार्ज भी लगता है जो कि 3.5% की दर से आपको लिया जाता है। लेकिन इस Credit Card के माध्यम से आप कैश विड्रॉल करते हैं तो आपको यहाँ पर इंटरेस्ट चार्ज नहीं लगता है, सिर्फ आपको यहाँ पर दो सौ पचास रुपये कैश विड्रॉल चार्ज देना होता है। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है five percent cashback on first EMI, learn more पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए बताया गया है कि इस Credit Card को लेने के बाद यदि आप नब्बे दिन के अंदर कोई भी ईएमआई ट्रांजैक्शन करते हैं तो पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा, जो कि आपको एक हज़ार रुपये तक हो सकता है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर है। इसके बाद यहाँ पर देखिए बताया गया है कि तीन सौ से अधिक मर्चेंट और डाइनिंग ऑफर भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं बताया गया है कि आपको बीस परसेंट तक का डिस्काउंट मिल सकता है। इसके अलावा इस Credit Card को लेने पर आपको दो लाख रुपए का पर्सनल एक्सीडेंट कवर भी मिलने वाला है। इसके बाद हम नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर देखिए इस कार्ड के बारे में डिटेल में बताया गया है कि कौन-कौन से लोग यह Credit Card ले सकते हैं। इस कार्ड को लेने के लिए आपकी एज अठारह वर्ष होना चाहिए, तभी आप यह Credit Card ले सकते हैं। इसके अलावा आपको मिनिमम यहाँ पर दो हज़ार रुपये का FD करना होगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए बताया गया कि Joining फी और Membership या फिर Annual फी आपको यहाँ पर नहीं लगेगा। इसके अलावा इस Credit Card को यूज करने के बाद आपको रिवार्ड पॉइंट भी मिलेगा, जिसको कि आप लोग रिडीम भी कर पाएंगे। इसके अलावा यह Credit Card लेने पर जो भी आपको रिवार्ड पॉइंट मिलेगा उसका कोई भी एक्सपायरी डेट नहीं रहेगा, जब मर्जी तब आप इसको रिडीम कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर इंटरेस्ट रेट की बात करें तो यहाँ पर देखिए बताया गया है कि आपको नौ परसेंट से लेकर के बयालीस परसेंट तक का पर एनम इंटरेस्ट लग सकता है। और सब बैंकों का जो Credit Card होता है उसमें आपको बयालीस परसेंट तक पर एनम इंटरेस्ट रेट लगता है, लेकिन यहाँ पर आपको नाइन परसेंट से लेकर के बयालीस परसेंट लगने वाला है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसके बाद यहाँ पर हम बात करें Credit Card पिन जनरेट करने के लिए तो आप लोग I D F C FIRST Bank के नेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग ऐप के माध्यम से Credit Card का पिन जनरेट कर सकते हैं। सबसे बड़ा बेनिफिट है कि यदि आपके पास कोई भी इनकम प्रूफ नहीं है तो फिर आप यह Credit Card ले सकते हैं। इसके अलावा यदि आपका कोई भी क्रेडिट स्कोर नहीं है या फिर क्रेडिट स्कोर आपका लो है तो फिर आप यह Credit Card ले सकते हैं और अपना क्रेडिट स्कोर जनरेट कर सकते हैं, या फिर क्रेडिट स्कोर आपका लो है तो इसको हाई कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग IDFC FIRST Bank का यह Credit Card FD बेसिस पर ले सकते हैं, लेकिन आपको मिनिमम दो हज़ार रुपये का FD करना होगा और जितना भी अमाउंट का आप FD करते हैं उतना अमाउंट आपको यहाँ पर क्रेडिट लिमिट में मिलने वाला है। इसके अलावा जितना भी अमाउंट का आप FD करते हैं वह एक साल के लिए लॉक हो जाएगा। एक साल के अंदर उस FD को आप ब्रेक नहीं कर सकते हैं। एक साल के बाद उस FD को आप लोग ब्रेक कर पाएंगे। हम आपको आने वाले वीडियो में IDFC FIRST Bank के FD बेसिस पर Credit Card अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस बताने वाले हैं। फिर मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। बाय, टेक केयर।